पुरानी पेंशन और नई पेंशन में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। पुरानी पेंशन में एम्प्लॉय को बहुत सारे बेनिफिट थे, जबकि नई पेंशन स्कीम में एम्प्लॉय को बहुत सारे लॉसेज हैं। जो मुख्य लॉसेज हैं वो ये है कि पुरानी पेंशन सरकार देती थी, जबकि नई पेंशन बीमा कंपनी देती है। यदि कल को किसी को, किसी भी एम्प्लॉय को कोई परेशानी होती है तो हमें सरकार से नहीं बल्कि बीमा कंपनी से लड़ना पड़ेगा। दूसरा, पुरानी पेंशन में रिटायरमेंट के समय एक निश्चित पेंशन जो कि लास्ट सैलरी का फिफ्टी परसेंट है वो मिलती थी, जबकि नई पेंशन योजना में ऐसा कुछ भी निश्चित नहीं है। सब कुछ बीमा कंपनी और शेयर मार्केट पर निर्भर करता है। अगर शेयर मार्केट डाउन है, बीमा कंपनी लॉस में है, तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। पुरानी पेंशन में जीपीएफ होता है, जिसमें कि 90 परसेंट तक पैसा आप अपनी ज़रूरतों के समय निकाल सकते हैं, जैसे मकान बनाने के लिए, बच्चों की शिक्षा के लिए, उनकी शादी के लिए। परंतु नई पेंशन स्कीम में हमारा अपना पैसा जो हम बुरे समय के उपभोग के लिए रखते हैं, वो पैसा हम अपने स्वयं के लिए नहीं निकाल सकते, चाहे वो बच्चों की शिक्षा हो, मकान बनाने की ज़रूरत हो या उनकी शादी की ज़रूरत हो, हम नई पेंशन स्कीम में इसको नहीं निकाल सकते। पुरानी पेंशन में सेवाकाल के दौरान मरने वाले को डेथ ग्रेजुएटी मिलती थी, जो कि सेवेंथ पे कमीशन में 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दी गई है, जबकि नई पेंशन योजना वालों के लिए डेथ ग्रेजुएटी ख़त्म कर दी गई है। अगर मान लीजिए हम लोगों को आज की तारीख में नई पेंशन स्कीम वालों को कुछ हो जाता है तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, जबकि पुरानी पेंशन वाली योजना वाले के लिए ये रकम कम से कम 20 लाख रुपए होगी। पुरानी पेंशन योजना में रिटायरमेंट पर एम्प्लॉय को ग्रेजुएटी मिलती है, जो कि अंतिम वेतन का, जो भी उसका लास्ट वेतन रहा है उसका साढ़े सोलह माह का वेतन है वो मिलती है, जबकि नई पेंशन योजना में ग्रेजुएटी की व्यवस्था को अधिकतर जगह ख़त्म कर दिया गया है। तो साथियों, ये सबसे बड़े डिफरेंसेस हैं जो कि नई पेंशन योजना को बहुत ज़्यादा लॉसेस पहुंचाते हैं। इसलिए हम सबको मिलकर पुरानी पेंशन योजना के लिए लड़ना पड़ेगा। धन्यवाद। पुरानी पेंशन और नई पेंशन में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। पुरानी पेंशन में एम्प्लॉय को बहुत सारे बेनिफिट थे, जबकि नई पेंशन।